Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे Class 3 की Worksheet नंबर 168। ये Worksheet होगी मैथमेटिक्स की और आज हमारा लर्निंग आउटकम होगा डाटा हैंडलिंग। तो बच्चों, आज की Worksheet शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि हमारी केजी से दूसरी क्लास की जो Worksheet है यह हमारे new channel Edu Villa Point KG to five पर अपलोड हो रहा है। इस चैनल को आप हमारे इसी चैनल के चैनल लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, वहां पर इसकी सारी वीडियो अवेलेबल होंगी, आप वहां से भी इसके वर्कशीट्स को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज है खास दिन और आज का दिन है 12 फरवरी 2021, राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस। क्या आप जानते हैं राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद भारत में उत्पादकता, स्पर्धा, लाभ, सुरक्षा एवं विश्वसनीयता बढ़ाने और बेहतर गुणवत्ता सुनिश्चित करने की दिशा में समाधान प्रदान करने के लिए काम करता है। इसकी स्थापना दिवस 12 फरवरी को हर साल राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। पूरे देश में 12 फरवरी से 18 फरवरी तक उत्पादकता सप्ताह का आयोजन किया जाता है। तो बच्चों चलिए अब शुरू करते हैं आपकी आज की Worksheet और उम्मीद करता हूं कि ऑनलाइन आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। और आपको अगर किसी तरह की समस्या Worksheet में होती है तो आप इस क्वेश्चन को Worksheet के में पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आप प्रश्न कर देंगे, हम इसका जवाब आपको दे देंगे। तो चलिए आज पढ़ेंगे हम लोग अपनों का जन्मदिन। 2021 का पहला महीना जनवरी चला गया है। क्या जनवरी में आपके घर में किसी का जन्मदिन आता है? अगर हाँ तो किसका और कौन सी तारीख को? तो आपको यह बात लिखना है। मान लीजिए जैसे किसी का जन्मदिन आपके यहाँ 14 फरवरी को आता है तो आप चौदह फरवरी सॉरी चौदह जनवरी को आता है तो आप 14 जनवरी लिखेंगे। तो इस तरह से अब आइए आज आपके परिवार के लोगों के जन्मदिन किस महीने में आते हैं उन महीनों के टैली मार्क्स बनाएं। आप कोई 15 लोगों को चुन लें, आप अपने चाचा, मौसी, दोस्त आदि को आदि भी चुन सकते हैं। उनके जन्मदिन किस महीने में आते हैं उनसे पूछकर नीचे दिए गए टेबल में दिखाइए। आप अपने जन्मदिन का महीना भी टेबल में दिखाइए। तो चलिए देखते हैं कि हम मैं, हमारे घर में जितने भी सदस्य हैं सबको आप जोड़ लीजिए, चाचा, मौसा, मौसी, दोस्त, और उन किस महीने में आते हैं उनसे पूछकर नीचे दिए गए टेबल में दिखाइए। और आप अपने जन्मदिन का महीना भी टेबल में दिखाइए।
तो अब चलिए, अब उसमें क्या करना है कि जनवरी में कितने लोगों के आते हैं? तो जनवरी में एक आदमी का जन्मदिन आता है तो हम टैली मार्क्स उसके लिए एक लिखेंगे। फरवरी में भी एक आदमी का ही जन्मदिन आता है तो फरवरी में भी टैली मार्क एक देंगे। मार्च में किसी का जन्मदिन नहीं आता तो इसको हम डैश करेंगे। उसके बाद अप्रैल में तीन लोगों का जन्मदिन आता है, अप्रैल में हम टैली मार्क्स तीन टैली मार्क्स देंगे। और उसके बाद मई में एक आदमी का आता है तो एक देंगे और जून में फिर किसी का कोई जन्मदिन नहीं आता। उसके बाद जुलाई के महीने में चार लोगों के जन्मदिन आते हैं तो यहाँ हम चार टैली मार्क्स देंगे। और अगस्त में एक आदमी का आता है तो टैली मार्क्स एक देंगे। और सितंबर में किसी का जन्मदिन नहीं आता इसलिए यह डैश होगा। अक्टूबर में तीन लोगों के जन्मदिन है तो टैली मार्क्स भी तीन होंगे। नवंबर में फिर दो लोगों के जन्मदिन है तो टैली मार्क्स दो होंगे। तो इस तरह से हमने सारे लोगों के जन्मदिन देखा और दिसंबर में फिर किसी का जन्मदिन नहीं है। तो क्या आपने सभी सोलह लोगों आपको मिलाकर टैली मार्क्स बना ली है? गिने और जोड़कर लिखें। तो आप गिने कितने लोगों के टैली मार्क्स हमने बनाए हैं? एक, दो और तीन, पाँच, एक, छः, चार, दस, ग्यारह, ग्यारह और पाँच, सोलह। तो हाँ, सोलह के हमने बना लिए। अब इन प्रश्नों के उत्तर देना है। किस महीने में सबसे ज़्यादा लोगों का जन्मदिन आता है? तो आप देखिए, हमने देखा था कि जुलाई के महीने में चार लोगों का जन्मदिन आया था, तो हम लिखेंगे जुलाई किस महीने में सबसे ज़्यादा लोगों का जन्मदिन आता है? जुलाई के महीने में। और किस महीने में सबसे कम लोगों का जन्मदिन आता है? तो ऐसा बहुत सा महीना है, जनवरी, फरवरी, मई और अगस्त, इसमें एक एक लोगों का जन्मदिन आया था। तो आप उन महीनों का नाम लिख सकते हैं, जैसे उन महीनों के शॉर्ट नेम लिख दीजिए, जनवरी, फरवरी और मई में भी एक आदमी का आया था तो मई लिख दीजिए। और उसके बाद अगस्त में भी एक ही आदमी का था तो ए यू जी अगस्त लिख दीजिए। इस तरह से इन सभी महीनों में सबसे कम एक एक लोगों का जन्मदिन आया था। अब है प्रश्न तीन कि ऐसा भी कोई महीना है जिसमें किसी का भी जन्मदिन नहीं आता है? अगर हाँ तो उस महीने या महीनों के नाम लिखिए। तो मार्च है, मार्च में एक भी लोगों का जन्मदिन नहीं आया था, आपने देखा है। और उसके बाद है जून, जून में भी किसी का जन्मदिन नहीं आया था। और फिर है सितंबर, सितंबर महीने में भी किसी का जन्मदिन नहीं था। और सितंबर के बाद दिसंबर के महीने में भी किसी का जन्मदिन नहीं था। तो इस प्रकार हमने इन सारे कार्यों को पूरा किया। अब अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों को इस साल का कैलेंडर दिखाएं और उन्हें उनके मनपसंद त्योहारों के महीने ढूंढने को कहें। तो बच्चों ये थी हमारी आज की Worksheet और आज की Worksheet में हम लोगों ने जन्मदिन को टैली मार्क्स के अनुसार जाना और इसी के साथ ये Worksheet कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट Worksheet में। Thank you.